हेलो दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Mahan Sir में। और हम फिर से आज एक नया प्रैक्टिस सेट लेके आए हैं हिस्ट्री का। और हमने 180 नंबर क्वेश्चन तक हमने कर चुके हैं 10 प्रैक्टिस सेट के अंतर्गत। अभी हमारा आज का 11वां प्रैक्टिस सेट है और इसमें हम 181 नंबर से अपने क्वेश्चन करने वाले हैं 195 नंबर तक, यानी कि 15 क्वेश्चन हम इसमें करने वाले हैं फिर से। तो शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप लोगों से गुजारिश रहती है कि आप लोगों ने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो शुरू करते हैं कि रबर शब्द, रबर शब्द किस खेल से संबंधित है। आप लोगों को बताना है कि ये जो रबर शब्द है ये किस खेल से संबंधित है। क्रिकेट से है, फुटबॉल से है, हॉकी से है या फिर शतरंज से है। तो इसका जो दोस्तों सही ऑप्शन है वो मैं आप लोगों को बता देता हूं कि सही ऑप्शन इसका क्या है। सही ऑप्शन इसका क्या है, क्रिकेट। ये क्रिकेट से संबंधित एक मतलब शब्दावली होती है, क्योंकि हर एक खेल में किसी को मतलब कुछ भी कहा जाता है, कहीं कुछ भी, कहीं कुछ भी। ये मतलब बहुत से शब्द होते हैं हर एक खेल से रिलेटेड आपको मिलते हैं, जैसे लेग बाई आपका फुल, फुल टॉस, इस तरह के बहुत शब्द होते हैं। तो ये रबर शब्द भी आपका कहाँ का है, ये आपका क्रिकेट से रिलेटेड शब्द है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ये स्टैटिक जीके के क्वेश्चन थे और ये भी एक और आपका स्टैटिक जीके का ही क्वेश्चन है। क्या है, पुरुषों की बैडमिंटन प्रतियोगिता है। पुरुषों की जो बैडमिंटन प्रतियोगिता होती है तो वो कौन सी कहलाती है? क्या वो डेविस कप होती है, क्या वो थॉमस कप है, या फिर वो डूरंड कप है, या फिर वो उबेर कप है? तो पुरुषों की जो बैडमिंटन आपकी प्रतियोगिता होती है तो बैडमिंटन में एक होता है, आपने सुना होगा थॉमस कप। ये थॉमस कप पुरुषों के लिए होता है और ये जो आपका उबेर कप है ये आपका महिलाओं के लिए होता है। तो इसका जो सही ऑप्शन आपका क्या है, सही ऑप्शन आपका ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही जवाब होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, आगरा, क्या है, आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? आगरा नगर की स्थापना किसके द्वारा की गई थी ये आप लोगों को बताना है। मोहम्मद बिन तुगलक, सिकंदर लोदी, फिरोज तुगलक, इनमें से कोई नहीं। तो आगरा शहर आपका 1504 में बसाया गया था। कब बसाया गया था? 1504 में। और ये किसने बसाया था? ये आपका सिकंदर लोदी ने बसाया था, सिकंदर शाह लोदी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, लोदी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो लोदी वंश का अंतिम शासक आपका कौन था? इब्राहिम लोदी या दौलत खां लोदी, सिकंदर लोदी, बहलोल लोदी। तो इब्राहिम जो मतलब ये लोदी वंश का जो अंतिम शासक था वो आपका कौन सा था? इब्राहिम लोदी था। पहला आपका बहलोल लोदी था और सबसे महान शासक जो बोला जाता है वो आपका सिकंदर लोदी बोला जाता है। तो ये आप लोगों को याद रखना है। कौन सा ऑप्शन इसका सही होगा? ऑप्शन ए बिल्कुल सही होगा। विजयनगर साम्राज्य, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना कब हुई थी? 16वीं सदी में, 15वीं सदी में, या फिर आपका 14वीं सदी में, या फिर आपका 13वीं सदी में। तो इसकी जो स्थापना होती है वो तेरह सौ।
तेरह सौ छत्तीस में होती है विजयनगर साम्राज्य की स्थापना। हरिहर और बुक्का नाम के दो व्यक्ति, दो भाई होते हैं जो इस साम्राज्य की स्थापना करते हैं। और ये जो होती है तेरह सौ छत्तीस में होती है, तो ये चौदहवीं सदी में होती है। अब आप लोगों को पता होना चाहिए कि तेरहवीं तेरह सौ छत्तीस चल रहा है तो ये चौदहवीं सदी होगी, क्योंकि आज दो हज़ार क्या चल रहा है, बीस बाईस इक्कीस तेईस चल रहा है, तेईस चल रहा है ना, तो हम इक्कीसवीं सदी में चल रहे हैं। एक सदी आगे होती, जो आपकी सन चल रही होती है उससे आप एक सदी आगे की तरफ बढ़ रहे होते हैं। तो यही आपका क्या है, चौदहवीं सदी में आपका ये स्थापना हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है, बहमनी राजाओं की राजधानी क्या थी? एक जब यहाँ पे <coughs> क्या अभी मैंने पढ़ाया था, विजयनगर साम्राज्य था और वहीं एक आपका पास में एक बहमनी साम्राज्य था और इनका आपस में क्लेश भी होता रहता था। तो उनकी राजधानी क्या थी, जो बहमनी साम्राज्य था उनकी राजधानी आपकी बीजापुर थी, क्या गुलबर्गा थी, या फिर रायचूर, या फिर बेलगांव? तो इसकी इनकी जो राजधानी थी बहमनी राजाओं की, इनकी राजधानी थी गुलबर्गा। तो सही ऑप्शन आपका बी है और बिल्कुल सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कृष्णदेव राय ने निम्नलिखित में से किसके साथ मैत्रीपूर्ण संबंध रखे थे? अब ये कृष्णदेव राय आपका कहाँ का शासक है? ये साउथ इंडिया का शासक है। और साउथ इंडिया का शासक है तो ये फ्रेंच के साथ अपना संबंध रखता है, या फिर ब्रिटिश के साथ, या पुर्तगाली, या फिर डच। तो इसका जो मैत्रीपूर्ण संबंध था वो आपका पुर्तगालियों से था, क्योंकि वहीं पे पुर्तगालियों का पुर्तगाली जो थे वहीं पे उनका वर्चस्व था साउथ इंडिया में, तो इसकी और उनकी बड़ी अच्छी बनती थी। तो इसका सही ऑप्शन आपका क्या है, ऑप्शन सी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी है? किस सुल्तान ने अपनी आत्मकथा लिखी है, आप लोगों को बताना है। इनमें से वो कौन सा व्यक्ति है जिसने अपनी आत्मकथा लिखी है? बलबन ने लिखी है क्या, क्या अलाउद्दीन खिलजी ने लिखी है, क्या फिरोज तुगलक ने लिखी है, या फिर मोहम्मद बिन तुगलक ने लिखी है? तो इसका जो दोस्तों सही ऑप्शन है वो ऑप्शन आपका क्या है, ऑप्शन सी आपका बिल्कुल राइट जवाब होता है, ऑप्शन सी यानी कि फिरोज तुगलक। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोधी वंश का सर्वाधिक शक्तिशाली सुल्तान था। अभी मैंने पिछले क्वेश्चन में भी आप लोगों को बता दिया था कि लोधी वंश का जो सर्वाधिक शक्तिशाली आपका राजा था, सुल्तान था, वो आपका कौन सा था, सिकंदर लोधी था। तो इसका सही ऑप्शन ए होगा, बिल्कुल कुछ भी करने की जरूरत नहीं है इसमें। और नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, रजिया बेगम को सत्ताच्युत करने में किसका हाथ था? सत्ताच्युत मतलब सत्ता से हटाने का किसका हाथ था उसका, रजिया सुल्ताना को। तो तुर्कियों का था, मंगोलों का था, अरबों का था, अफगानों का था। तो मंगोलों से क्या लेना, अरबों से क्या लेना, इसमें अफगानों से क्या लेना। ये तुर्की थे तो तुर्की लोगों का ही इसमें हाथ था, क्योंकि तुर्की लोग ही, ये रजिया भी तुर्की थी, ये सारे के सारे तुर्की थे, तो तुर्की लोगों का ही इसे हाथ हटाने में भी था। अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा इसका, किसने भूमि मापने का पैमाना गजे सिकंदरी का प्रचलन किया? एक पैमाना आया था भूमि को मापने के लिए, क्योंकि उस समय लैंड मतलब जो कृषि होती थी उसके लिए जो राजा वगैरह होते थे उनको टैक्स भी मिलता था, तो वो कृषि की क्या गुणवत्ता के लिए, कृषि मतलब अच्छे लेवल पे हो, कहाँ से कितना रेवेन्यू आ रहा है, इसलिए वो एक पैमाना बनाते थे ताकि पता लग सके कितनी खेती से हमको कितना रेवेन्यू मिल रहा है। तो उन्होंने एक गजे सिकंदरी भूमि मापने का एक पैमाना चलाया था। तो वो पैमाना किसने चलाया था? सिकंदरी, ये सिकंदर लोदी ने ही चलाया था। सिकंदर महान का यहाँ पे क्या काम है, अलेक्जेंडर का तो कोई काम नहीं है, तो यहाँ पे सिकंदर लोदी ने इसको चलाया था। सही ऑप्शन आपका क्या है, ऑप्शन बी। और बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नहर निर्माण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान था। तो नहर निर्माण करने वाला दिल्ली का प्रथम सुल्तान क्या गयासुद्दीन तुगलक था, क्या फिरोज तुगलक था, या फिर बलबन था? तो नहरों का निर्माण एक व्यक्ति ने कराया था और वो व्यक्ति आपका क्या था, गयासुद्दीन तुगलक। गयासुद्दीन तुगलक ने नहरों का निर्माण बड़े अच्छे लेवल पे कराया था। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, अलाई दरवाजा का निर्माण किस सुल्तान ने कराया था? Option A Iltutmish, option B आपका अलाउद्दीन खिलजी, ऑप्शन सी आपका बलबन और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो निर्माण कराया था अलाई दरवाजा का, ये अलाई दरवाजा अलाउद्दीन खिलजी ने इसका निर्माण कराया था। तो ऑप्शन बी बिल्कुल सही जवाब होता है। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, तैमूर के आक्रमण के बाद भारत में किस वंश का राज स्थापित हुआ? जब तैमूर का आक्रमण होता है तेरह सौ अट्ठानवे में, जब इसने आक्रमण किया था तो उसके आक्रमण के बाद किस वंश का शासन आ गया था? तो सैयद वंश का शासन आ गया था। किस वंश का शासन आ गया था? क्योंकि उसमें तुगलक का चल रहा था, उसके बाद क्या हो गया था, सैयद वंश का शासन आ गया था। तो ऑप्शन आपका क्या है, ऑप्शन ए बिल्कुल सही जवाब आपका होने वाला है, यानी कि ऑप्शन ए बिल्कुल सैयद वंश। अब बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ और ये आज का नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है, क्या है, मोहम्मद गौरी किस वंश का शासक था? मोहम्मद गौरी किस वंश का था? क्या संसबनी का था, क्या गुलाम वंश का था, क्या यामिनी का था, या खिलजी का था? तो मोहम्मद गौरी इनमें से क्या था? ये जो नीचे के तीनों ऑप्शन है इनमें से तो वो किसी का नहीं था। तो मोहम्मद गौरी किस वंश का शासक था? वो आपका संसबनी वंश का शासक था। तो ऑप्शन ए बिल्कुल सही होता है। और ये आज का लास्ट क्वेश्चन था। कैसे लगे आप लोगों को ये क्वेश्चन? अगर अच्छे लगे हैं तो वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, और ताकि आपको वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।